प्रणाम सद्गुरु जी, अमेरिका में एक कारेक्रम चल रहा है, वैश्विक दुनिया से हिंदुत्व का खात्मा, आप हमें क्या सुझाव देंगे, इस स्थिती में आप हमें क्या मागदर्शन देंगे? वो तो पिछले आट सौ नौ सौ सालों से यही कहते आ रहे हैं, तो क्या हो गया? वो पिछले करीब एक हजार सालों से हिंदुत्व या हिंदु धर्म को खत्म करना चाहते हैं, हम आज भी हैं, हमें इसे मजबूत करना होगा, दूसरे लोगों के कामों की चिंता न करें, हमें इसे मजबूत करके इसे आकरशक बनाना होगा, ताकि लोग इसे अपनाएं, हम में जाती और पंत के सभी भिधभाव खत्म करने होंगे ताकि सभी इंसान हिंदू ढांचे के भीतर गरिमा के साथ रह सकें। अगर हमने ऐसा नहीं किया तो लोगों को निश्चित रूप से खो देंगे। हिंदूत्व का खात्मा अमेरिका के किसी विश्वे द्याले में नहीं हो रहा है। उनकी बातों से मुझे फर्क नहीं पड़ता। पर हिंदूत्व का खात्मा हमारे गाउं में, हमारे शहरों में हो रहा है। क्योंकि हमने अपने ही लोगों के साथ भिधभाव किया है। इन सीमाओं को तोड़ने का यही समय है, और यह बहुत जरूरी है, किसी ने मुझसे पूछा, एक साथ कैसे काम किया जाए, साथ मिलकर काम करने का यही तरीका है, सभी सीमाओं को तोड़ देना, ताकि आप लोगों को उनके जन्म से नहीं, बलकि उनके गुणों से पहचाने, अगर आप यह काम करें, तो कोई भी से खत्म नहीं कर सकता, क्योंकि हिंदू ही पूरी दुनिया का भविश्य है, मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि आज दुनिया में युवा बहुत तारकिक हो गए हैं, इनसानी बुद्धी इतनी विक्सित हो गई है, कि अब उन्ह कोई भी तरकीन चीज स्विकार नहीं है, तो तरकीन बातें और स्वर्ग का लालच अब ये चीज़ें नहीं चलेंगी, अब कोई स्वर्ग नहीं जाना चाता, ये एक लौती संस्कृती है, जिसने मानव सिस्टम को इतनी गहराई से समझा है, और अगर इसे दुनिया को ठी विज्ञान और तकनीक है, ये जीने का और मुक्ति पाने का विज्ञान और तकनीक है, तो ये अतीत की बात नहीं है, मैं चाहता हूँ कि आप सभी हमेशा इसे याद रखें कि सनातन धर्म अतीत की चीज नहीं है, ये अतीत की परंपरा नहीं है, ये परंपरा नहीं है, ये आजकल बहुत सारे कुट्ते हैं, इस पर कुछ रिपोर्ट भी है, वे लोग भौकते हैं, पर उनसे लड़ना जरूरी नहीं है, बस उन्हें अकेला छोड़ दें, जो मूलिवान है, आप उसे मजबूत बनाएं, हमें अमूली चीजों को मजबूत करना होगा, वे चाहें जो क करें, वे हजारों सालों से कर रहे हैं, पर हिंदुत्तु का खात्मा अमेरिका के विश्वे द्यालें में नहीं, बलकि हमारे गाउं और कस्बों में हो रहा है, और इसका मुख्य कारण है, हमारे समाज में मौजूद भिदभाव, इसमें अगर हम एक साथ मिलकर काम करें, औ और उन दीवारों को तोड़ दें, जो हमें बाटती हैं, तो इसे कोई भी खत्म नहीं कर सकता।